नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और लोकप्रिय शो देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ईडी ने अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के खासम खास गुर्गे इकबाल मिर्ची की प्रॉपर्टी को अपना नया दफ्तर बना लिया है। जी हां, साल 1986 में इकबाल मिर्ची ने इस प्रॉपर्टी को 2 लाख रुपए में अपनी पहली पत्नी हाजरा के नाम पर खरीदी थी। वहीं आगामी मुंबई महानगर पालिका चुनाव में टिकट कटने के डर से एक व्यक्ति ने पूर्व कांग्रेसी विधायक चंद्रकांत हंडोरे की हत्या की सुपारी दे दी। एफआईआर दर्ज कर पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। तो प्रदेश भाजपा युवा मोर्चा ने कुलाधिपतियों के अधिकारों में कटौती करने संबंधी विधेयक के विरोध में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को 10 लाख पत्र भेजने का फैसला किया है। उधर सोलापुर की सांगोला सीट से शिवसेना विधायक शाहजी बापू पाटिल ने आरोप लगाया है कि महाराष्ट्र सरकार में वरिष्ठ विधायकों को भी मंत्री पद नहीं मिल रहे हैं। इसी बीच मुंबई में कोरोना के केस 20,000 के आसपास आने लगे हैं। ऐसे में राज्य सरकार ने प्रतिबंध लगाने की शुरुआत कर दी है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ईडी ने अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के खासम खास गुर्गे इकबाल मिर्ची की प्रॉपर्टी को अपना नया दफ्तर बना लिया है। यह इमारत कभी इकबाल मिर्ची के कब्जे की थी। हालांकि मौजूदा समय में यह एक बड़े राजनेता की मालिकियत वाली संपत्ति है। साल 1986 में इकबाल मिर्ची ने इस प्रॉपर्टी को 2 लाख रुपए में मोहम्मद से अपनी पहली पत्नी हाजरा के नाम पर खरीद लिया था। बाद में मिर्ची ने इस संपत्ति के बगल मौजूद गैरेज और इमारत पर अतिक्रमण कर वहां पब शुरू कर दिया था। हालांकि बाद में उसे यह पब बंद करना पड़ा, जहां से वह ड्रग्स का काला कारोबार भी करता था। बाद में मिर्ची ने यह प्रॉपर्टी मिलेनियम डेवलपर्स को बेच दी। बिल्डर ने मिर्ची परिवार को तीसरे फ्लोर पर 9000 और चौथे फ्लोर पर 5000 वर्ग फीट के फ्लैट दिए थे। इस इमारत के आर्किटेक्ट नासिर तलाटी थे और इसे एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल की मिलेनियम डेवलपर्स ने बनाया था। अब ईडी अपने एक जोनल ऑफिस को इस इमारत के 2 फ्लोर में शिफ्ट कर रही है। बीते साल फरवरी महीने में विशेष पीएमएलए कोर्ट ने इकबाल मिर्ची की संपत्ति को सीज करने का आदेश दिया था। ईडी ने अदालत में यह याचिका दायर की थी कि उन्हें इकबाल मिर्ची की 15 संपत्तियों को सीज करने की इजाजत दी जाए, जिसमें सीजे हाउस में मौजूद 2 फ्लोर भी शामिल थे। इकबाल मिर्ची की इन संपत्तियों की कुल कीमत 100 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की थी।
आगामी मुंबई महानगर पालिका चुनाव में टिकट कटने के डर से एक व्यक्ति ने पूर्व कांग्रेसी विधायक चंद्रकांत हंडोरे की हत्या की सुपारी दे दी। शिकायत के आधार पर तिलकनगर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ धमकाने, साजिश रचने और जान से मारने की सुपारी देने के आरोप में एफआईआर दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। हंडोरे की शिकायत के आधार पर पुलिस ने मामला दर्ज किया है। मामले में मुख्य आरोपी नीलेश नानचे नाम का शख्स है। दरअसल नानचे आगामी मुंबई महानगर पालिका चुनाव में कांग्रेस पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहता था, लेकिन हंडोरे के साथ उसके रिश्ते अच्छे नहीं थे। दोनों के बीच कई बार अनबन हो चुकी थी, इसलिए नानचे को डर था कि पार्टी में हंडोरे के प्रभाव के चलते उसका टिकट कट सकता है। इस बात को लेकर शुक्रवार को भी हंडोरे के साथ नानचे का विवाद हुआ था। इस दौरान उसने हंडोरे को जान से मारने की धमकी भी दी थी। बाद में हंडोरे को पता चला कि नानचे ने संदीप गोरे नाम के व्यक्ति को उनकी हत्या की सुपारी भी दे दी थी। इसके बाद उन्होंने मामले की शिकायत तिलक नगर पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई। सीनियर इंस्पेक्टर सुनील काले के मुताबिक मामले में आईपीसी के अनेक धाराओं के तहत धमकाने, साजिश रचने के आरोप में एफआईआर दर्ज कर ली गई है। मामले में अभी आरोपी को गिरफ्तार नहीं किया गया है। पुलिस छानबीन में जुटी हुई है। प्रदेश भाजपा का युवा मोर्चा राज्य के विश्वविद्यालयों में कुलाधिपति तथा राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के अधिकारों में कटौती करने संबंधी विधेयक के खिलाफ आक्रामक हो गया है। भाजपा युवा मोर्चा ने इस विधेयक के विरोध में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को 10 लाख पत्र भेजने का फैसला किया है। भाजपा युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष विक्रांत पाटिल ने कहा कि राज्य के उच्च व तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत को इस विधेयक के विरोध में एक लाख एसएमएस भेजने की शुरुआत की जाएगी। सामंत के मोबाइल नंबर पर एक लाख मिस कॉल भी दिया जाएगा। इसके अलावा अन्य मंत्रियों के घर के बाहर रंगोली निकाली जाएगी। पाटिल ने कहा कि प्रदेश सरकार ने विधानमंडल के शीतकालीन सत्र में महाराष्ट्र सार्वजनिक विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक को जल्दबाजी में पारित कराया था। सरकार के नए विधेयक से राज्यपाल के अधिकार कम हो जाएंगे। विश्वविद्यालयों में कुलपतियों की नियुक्ति में सरकार का राजनीतिक हस्तक्षेप बढ़ जाएगा। सरकार विश्वविद्यालय राजनीतिक अखाड़ा बनाना चाहती है। इस विधेयक को केवल प्रदेश के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे के जीत के चलते पारित कराया गया है। इसलिए भाजपा युवा मोर्चा ने इस विधेयक के खिलाफ जोरदार आंदोलन शुरू किया है। इस विधेयक को वापस लेने तक भाजपा युवा मोर्चा की लड़ाई जारी रहेगी। सोलापुर की सांगोला सीट से शिवसेना विधायक शाहजी बाबू पाटिल की अपनी ही पार्टी से नाराजगी सामने आई है। विधायक शाहजी बाबू पाटिल ने पंढरपुर में एक जनसभा में कहा कि महाराष्ट्र सरकार में वरिष्ठ विधायकों को भी मंत्री पद नहीं मिल रहे हैं। उन्होंने अपने विधायक बनने के पीछे भी भाजपा और छोटी पार्टियों को वजह बताया।
शिवसेना विधायक ने दावा किया कि वे 2019 का चुनाव इसलिए जीत पाए क्योंकि उन्हें भाजपा, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कई छोटी पार्टियों का समर्थन मिला था। उन्होंने आगे मंत्री पद के लिए वरिष्ठ नेताओं को तवज्जो न देने का मुद्दा उठाया और राकांपा नेता बबन शिंदे का उदाहरण देते हुए कहा कि महाविकास आघाड़ी सरकार में उन्हें तक कोई पद नहीं मिला और ऊपर से पार्टी की ओर से चुप रहने के निर्देश दिए गए। शिवसेना नेता ने कहा कि तहसील में शिवसेना के सिर्फ 1100 वोट है, इसके बावजूद मैं विधायक बना क्योंकि भाजपा, राकांपा और बाकी पार्टियों ने मेरा समर्थन किया। गौरतलब है कि महाराष्ट्र में शिवसेना, राकांपा और कांग्रेस के गठबंधन वाली महाविकास आघाड़ी की सरकार है, लेकिन तीनों ही पार्टी के नेता कई मौकों पर एक दूसरे के विरोध में बयान देते नजर आ जाते हैं। पाटिल ने कहा कि माढ़ा लोकसभा क्षेत्र से राज्य सरकार में कोई मंत्री नहीं है। मैं तो शिवसेना से पहली बार विधायक बना हूं। हमें पार्टी की ओर से कहा गया था कि गड़बड़ नहीं करना है, इसलिए मंत्रिमंडल के गठन के समय दूर ही था। मुंबई में कोरोना के केस 20,000 के आसपास आने लगे हैं। ऐसे में राज्य सरकार ने प्रतिबंध लगाने की शुरुआत कर दी है। मुंबई में नाइट कर्फ्यू लागू होगा, अन्य प्रतिबंध भी लगेंगे, लेकिन यात्रा के दौरान नियमों का पालन करना बेहद जरूरी होगा। राज्य सरकार ने नई नियमावली में निजी कार वालों पर भी कार्रवाई का आदेश दिया है। अब निजी कार में भी मास्क पहनना अनिवार्य है। यदि निजी कार में यात्रा के दौरान मास्क नहीं लगाया तो कार्रवाई हो सकती है। हालांकि एक ही परिवार के होने या एक ही घर में रहने वाले लोग होंगे तो कार्रवाई से बच सकते हैं, लेकिन कार में दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ यात्रा करते हुए यदि मास्क ढंग से नहीं पहना तो कार्रवाई की जाएगी। एक अधिकारी ने बताया कि कार्रवाई करने वाला पहचान पत्र की भी मांग कर सकता है ताकि चेक किया जा सके कि सहयात्री रिश्तेदार है या कोई और। इसी तरह पब्लिक बस में यात्रा के दौरान लापरवाही करने पर कंडक्टर बस से उतार सकता है। राज्य सरकार की नई नियमावली में इस तरह के अधिकार संबंधित विभाग को दिए गए हैं। लोकल में मास्क नहीं पहनने की शिकायतें लगातार सोशल मीडिया के माध्यम से मिल रही है। बीएमसी ने फिर से लोकल ट्रेनों में लापरवाही करने वालों पर कार्रवाई के लिए टीम तैनात की है। यह टीम ट्रेनों में प्लेटफॉर्म पर स्टेशन परिसर में दोषी लोगों पर कार्रवाई करेगी। पिछले साल अप्रैल से दिसंबर तक रेलवे पर करीब 18,000 लोग बिना मास्क या लापरवाही से मास्क पहने हुए पकड़े गए थे।
बात करते हैं देश की प्रमुख खबरों की। राजधानी नई दिल्ली में 400 से ज्यादा संसद कर्मचारियों के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद कई संसदीय समितियों की बैठकें रद्द कर दी गई है। पहली और दूसरी लहर में भी स्थायी समितियों की बैठकें रद्द कर दी गई थी। इस बीच भारतीय रेलवे ने मकर संक्रांति उत्सव के दौरान दक्षिणी राज्यों में 20 जनवरी 2022 तक किराए में वृद्धि करने का फैसला किया है। यह कदम कोरोना की रोकथाम के मद्देनजर उठाया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट आज उत्तराखंड के हरिद्वार में आयोजित धर्म संसद के दौरान अभद्र भाषा बोलने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने वाली जनहित याचिका पर सुनवाई के लिए सहमत हो गया है। इसी बीच सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने दावा किया कि भाजपा के कई मंत्री सपा प्रमुख अखिलेश यादव के संपर्क में हैं, वे पाला बदल भी सकते हैं। उधर उत्तर भारत के अधिकांश हिस्सों में पिछले तीन चार दिनों से लगातार बारिश के बाद कड़ाके की सर्दी पड़ने लगी है। शीतलहर की आशंका व्यक्त की जा रही है। जाने यह सारी बड़ी खबरें हमारे साथ।
दिल्ली में 400 से ज्यादा संसद कर्मचारियों के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद और राष्ट्रीय राजधानी में मामलों में वृद्धि के कारण कई संसदीय समितियों की बैठकें रद्द कर दी गई है। सूत्रों ने कहा है कि कार्मिक, लोक शिकायत, कानून और न्याय चेयरपर्सन, शहरी विकास और पर्यावरण, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय पर संसदीय स्थायी समितियों की बैठकें रद्द कर दी गई है। इस सप्ताह के अंत में होने वाली विदेश मामलों की स्थायी समिति की बैठक को रद्द करने का निर्णय दिन में बाद में लिए जाने की संभावना है। इससे पहले पहली और दूसरी लहर में भी कोरोना के मामले बढ़ने के साथ ही स्थायी समितियों की बैठकें रद्द कर दी गई थी। कई सदस्यों ने स्थायी समिति की वर्चुअल बैठक बुलाने की मांग की है। रैंडम कोरोना टेस्ट के दौरान 400 से ज्यादा संसद कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें से पैंसठ राज्यसभा, 200 लोकसभा और 133 संबद्ध सेवाओं से संबंधित है। राष्ट्रीय राजधानी में मामलों में अचानक वृद्धि के बाद रैंडम कोरोना टेस्ट किया गया और पॉजिटिव पाए गए अधिकांश कर्मचारियों में कोई लक्षण नहीं दिखा। राज्यसभा सचिवालय ने अब कर्मचारियों की उपस्थिति को प्रतिबंधित कर दिया है। नए दिशा निर्देशों के अनुसार 50 प्रतिशत कर्मचारियों या अवर सचिव या कार्यकारी अधिकारी के पद से नीचे के अधिकारियों को घर से काम करना जरूरी है। भारतीय रेलवे ने मकर संक्रांति उत्सव के दौरान दक्षिणी राज्यों में 20 जनवरी 2022 तक किराए में वृद्धि करने का फैसला किया है। दक्षिण मध्य रेलवे की अधिसूचना के अनुसार सिकंदराबाद, हैदराबाद, लिंगमपल्ली और बेगमपेट रेलवे स्टेशनों तथा सिकंदराबाद डिवीजन के अन्य प्रमुख रेलवे स्टेशनों पर प्लेटफॉर्म टिकट की दरों में अस्थायी रूप से वृद्धि की गई है। रेलवे ने कोरोना वायरस के मामलों में वृद्धि को देखते हुए भीड़ के प्रवाह को नियंत्रित करने के उद्देश्य से किराए में बढ़ोतरी का फैसला किया है। ज्यादातर स्टेशनों पर रेलवे ने किराया दोगुना कर दिया है, जबकि सिकंदराबाद स्टेशन पर प्लेटफॉर्म टिकट की कीमत मूल कीमत से पांच गुना बढ़ा दी गई है। प्लेटफॉर्म टिकट की बढ़ी हुई कीमतें 20 जनवरी 2022 तक लागू रहेगी। बता दें कि रेलवे स्टेशन पर जाने के लिए भी टिकट की जरूरत होती है। इस टिकट को प्लेटफॉर्म टिकट कहा जाता है। बिना प्लेटफॉर्म टिकट के अगर आप रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर जाते हैं तो ये अपराध माना जाएगा और उसके लिए टीटी आप पर जुर्माना भी लगा सकता है। हालांकि जिस शख्स को यात्रा करना है और उसने यात्रा का टिकट ले रखा है तो उस स्थिति में शख्स को अलग से प्लेटफॉर्म टिकट की जरूरत नहीं होती है। सरकार के फैसले के खिलाफ संगठनों ने रोष जताया है। उनका कहना है कि इससे आम लोगों की परेशानियां बढ़ेगी।
सुप्रीम कोर्ट आज उत्तराखंड के हरिद्वार में आयोजित धर्म संसद के दौरान अभद्र भाषा बोलने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने वाली जनहित याचिका पर सुनवाई के लिए सहमत हो गया है। प्रधान न्यायाधीश एन वी रमन्ना की अध्यक्षता वाली पीठ ने वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल की इस दलील पर गौर किया कि प्राथमिकी दर्ज होने के बावजूद भड़काऊ भाषण देने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई है। कपिल सिब्बल ने कहा कि मैंने ये जनहित याचिका 17 और 19 दिसंबर को हरिद्वार में धर्म संसद में हुई घटना के संबंध में दायर की है। हम ऐसे कठिन समय में जी रहे हैं जहां देश में नारा सत्यमेव जयते से बदल गया है। सीजेआई ने कहा कि ठीक है, इस मामले को उठाएंगे। बता दें कि हरिद्वार में पिछले महीने एक धर्म संसद का आयोजन किया गया था, जिसमें विशेष धर्म संप्रदाय के खिलाफ भड़काऊ भाषण दिए जाने का मामला सामने आया था। इसमें उत्तराखंड पुलिस ने वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण त्यागी और अन्य के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की थी। पुलिस ने जानकारी दी थी कि सोशल मीडिया पर धर्म विशेष के खिलाफ भड़काऊ भाषण देकर नफरत फैलाने संबंधी वायरल हो रहे वीडियो का संज्ञान लेने हुए वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण त्यागी एवं अन्य के खिलाफ कोतवाली हरिद्वार में धारा एक सौ तिरपन ए आईपीसी के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत किया गया है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए तारीखों की घोषणा हो गई है। सभी दल जोर आजमाइशी में लगे हुए हैं। आरोप प्रत्यारोप के बीच चेहरों की खींचतान भी शुरू है। इस बीच सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने दावा किया है कि भाजपा के कई मंत्री सपा प्रमुख अखिलेश यादव के संपर्क में हैं। उन्होंने बताया कि भाजपा के एक वरिष्ठ नेता ने उनसे उनके आवास पर मुलाकात की, जिसे अगर सत्ताधारी संगठन ने मौका नहीं दिया तो अपनी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ने की पेशकश करेंगे। उन्होंने बताया कि मैंने उनसे कहा कि आप चुनाव की तैयारी करें और अगर भाजपा आपको टिकट नहीं देती है तो आप हमारी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। वह सरोजनी नगर विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। राजभर ने यह भी दावा किया है कि केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल चुनाव के लिए विपक्षी समाजवादी पार्टी के संपर्क में है। अनुप्रिया और सपा नेतृत्व के बीच बातचीत चल रही है। अब सभी को अंदाजा हो गया है कि भाजपा की विदाई उत्तर प्रदेश में निश्चित है। बता दें कि राजभर की पार्टी ने 10 फरवरी से शुरू होने वाले राज्य विधानसभा चुनाव के लिए सपा के साथ गठबंधन किया है। 2017 के राज्य विधानसभा चुनाव में अपना दल एस ने 12 सीटों पर भाजपा के सहयोगी के रूप में चुनाव लड़ा था और 9 सीटों पर जीत हासिल की थी। उत्तर भारत के अधिकांश हिस्सों में पिछले तीन चार दिनों से लगातार बारिश के बाद कड़ाके की सर्दी पड़ने लगी है। हिमालयी क्षेत्रों का तापमान शून्य से नीचे आ गया है। ऐसे में उत्तर पश्चिम भारत के अधिकांश हिस्सों में शीतलहर की आशंका व्यक्त की जा रही है। भारतीय मौसम विभाग ने एक बार फिर चेतावनी देते हुए कहा कि उत्तर भारत के अधिकांश हिस्सों में आज भी बारिश और बर्फबारी जारी रहेगी। आईएमडी ने उत्तर पश्चिम भारत के तापमान में तीन से पाँच डिग्री तक नीचे आने की आशंका व्यक्त की है।
भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में तापमान में भारी कमी का अनुमान व्यक्त किया गया है। आईएमडी का कहना है कि उत्तर पश्चिम भारत में भारी बारिश के लिए दो पश्चिमी विक्षोभ जिम्मेदार थे। इसका असर इसलिए ज्यादा था क्योंकि अरब सागर के ऊपर भारी नमी का क्षेत्र बन गया था। अब अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के ऊपर की हवा मध्य भारत में मिलने की उम्मीद है, इसलिए मध्य प्रदेश में भारी बारिश हो सकती है। जैसे ही पश्चिम विक्षोभ अपने स्थान से हटता है, बर्फ से ढकी हिमालय की ओर से बहने वाली हवाएं कपकपी बढ़ा देती है और उत्तर पश्चिम भारत में न्यूनतम तापमान को बहुत नीचे ला देती है। पिछले कुछ दिनों से हिमाचल के ऊपरी स्थानों पर भारी बर्फबारी हो रही है तथा अगले कुछ दिनों तक और बर्फबारी होने की आशंका है।
नजर डालते हैं दुनिया की बड़ी खबरों पर। ब्रिटेन के मिडलैंड इलाके में 18 करोड़ साल पुराने समुद्री ड्रैगन का कंकाल मिला है। इस खोज की ब्रिटेन के इतिहास में मिले सबसे महान जीवाश्मों की खोज में से एक माना जा रहा है। तो न्यूयॉर्क सिटी के ब्रॉन्क्स में एक अपार्टमेंट में आग लगने से 9 बच्चों सहित 19 लोगों की मौत हो गई। यह 30 सालों में न्यूयॉर्क की सबसे भयावह हादसा है। वहीं चीन के कर्जजाल में बुरी तरह से फंसे श्रीलंका ने ड्रैगन से ज़रून को पुनर्गठित करने में मदद करने का आह्वान किया है। श्रीलंका को इस साल 1.5 से 2 अरब डॉलर चीन को लौटाना है। उधर पाकिस्तान के बड़बोले सूचना मंत्री फवाद चौधरी ने बर्फीले पर्यटन स्थल मरी में हुए हादसे पर शोक जताने के बजाय शर्मनाक बयान दिया है। फवाद चौधरी ने कहा, जो लोग बर्फबारी का आनंद लेना चाहते हैं वे बर्फ का स्प्रे खरीद ले और घर में ही एक दूसरे के ऊपर छिड़क ले। इसी बीच अमेरिका ने रूस को चेतावनी दी है कि अगर उसने यूक्रेन पर हमला किया तो उसे आर्थिक रूप से तबाह कर दिया जाएगा। दुनिया भर की यह सारी बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ब्रिटेन में डायनासोर की तलाश करने वाले वैज्ञानिकों को मिडलैंड इलाके में 18 करोड़ साल पुराने समुद्री ड्रैगन का कंकाल मिला है। इस खोज को ब्रिटेन के इतिहास में मिले सबसे महान जीवाश्मों की खोज में से एक माना जा रहा है। इचथ्योसौर या मीन सरीसृप की खोज इस खोज से ब्रिटिश वैज्ञानिक बेहद खुश है। यह समुद्री ड्रैगन डॉल्फिन की तरह से दिखता है और 30 फुट लंबा है। इसकी खोपड़ी ही एक टन की है। रिपोर्ट के मुताबिक यह ब्रिटेन में मिला अपनी तरह का सबसे विशाल और अपनी तरह का पूर्ण जीवाश्म है। इस जीवाश्म की खोज जोई डेविस ने फरवरी 2021 में की थी। रूटलैंड के पानी के पास मिला यह सी ड्रैगन करीब बयासी फुट तक हो सकता था। इचथ्योसौर को सी ड्रैगन इसलिए कहा जाता था क्योंकि उनके दांत और आंखें बहुत बड़ी-बड़ी होती थी। सबसे पहले इचथ्योसौर की खोज 19वीं सदी के जीवाश्म वैज्ञानिक मैरी एनिंग इन्होंने की थी। इस जीव का अध्ययन करने वाले डॉक्टर डीन लोमैक्स ने कहा कि ब्रिटेन में इचथ्योसौर की कई जीवाश्म मिलने के बाद भी यह उल्लेखनीय है क्योंकि यह ब्रिटेन में मिला सबसे बड़ा कंकाल है। यह वास्तव में एक अप्रत्याशित खोज है। साथ ही ब्रिटिश जीवाश्मीय इतिहास में हुई अब तक की सबसे महान खोजों में से एक है। दुनिया में करीब 25 करोड़ साल पहले सबसे पहले इचथ्योसौर अस्तित्व में आए थे और 9 करोड़ साल पहले वे धरती से विलुप्त हो गए थे। ये दिखने में डॉल्फिन की तरह ही होते थे।
न्यूयॉर्क सिटी के ब्रोंक्स में एक अपार्टमेंट में कथित तौर पर एक खराब इलेक्ट्रिक स्पेस हीटर के कारण भीषण आग लगने से नौ बच्चों सहित कुल 19 लोगों की मौत हो गई। 30 सालों में यह न्यूयॉर्क की सबसे भयानक है, जिसमें नौ बच्चों और 10 अन्य लोगों की मौत हो गई। साथ ही साथ कई दर्जन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। न्यूयॉर्क दमकल विभाग के आयुक्त डेनियल निग्रो ने बताया कि इमारत की दूसरी और तीसरी मंजिल आग में जलकर खाक हो गई है। हादसे में जान गंवाने वाले बच्चों की उम्र 16 साल या उससे भी कम थी। आयुक्त निग्रो ने बताया कि तेरह लोग अस्पताल में ही भर्ती है और सभी की हालत गंभीर है। अधिकतर पीड़ितों के शरीर में सांस लेते समय धुआँ घुस गया। मेयर एडम्स ने इस घटना को भयावह बताया और कहा कि आधुनिक समय में आग लगने की यह भयावह घटनाओं इनमें से एक होने वाली है। दमकल कर्मियों को हर मंजिल पर पीड़ित मिले, जिन्हें दिल का दौरा पड़ गया था या सांस लेने में तकलीफ़ हो रही थी। करीब 200 दमकल कर्मियों को भेजा गया था। आग 19 मंजिला इमारत की तीसरी मंजिल पर लगी थी, जो बाद में दूसरी मंजिल पर भी फैल गई और धीरे धीरे पूरी इमारत में धुआँ भर गया। आग लगने के कारण का पता लगाया जा रहा है। फिलाडेल्फिया में कुछ दिन पहले ही एक घर में आग लगने से आठ बच्चों सहित बारह लोगों की मौत हो गई थी। इससे पहले 1990 में टेनेसी अपार्टमेंट की इमारत में भीषण आग लगने से 16 लोगों की जान चली गई थी। चीन के कर्जजाल में बुरी तरह से फंसे श्रीलंका ने ड्रैगन से ऋण को पुनर्गठित करने में मदद करने का आह्वान किया है। चीन के विदेश मंत्री वांग यी की श्रीलंका यात्रा के दौरान राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने यह मदद मांगी। बता दें कि श्रीलंका ने बेहद ज़्यादा ब्याज दर पर चीन से कर्ज लिया है और अब यह उसके लिए गले की फांस बन गया है। श्रीलंका को इस साल एक दशमलव पाँच से दो अरब डॉलर चीन को लौटाना है। वह तब जब वह डॉलर के लिए तरस रहा है। इस बीच श्रीलंका के एक सांसद ने चीनी राष्ट्रपति को पत्र लिखकर देश में आर्थिक हमले को बंद करने के लिए कहा है। श्रीलंकाई सांसद विजयदासा राजपक्षे ने शी जिनपिंग को लिखे अपने पत्र में कहा कि चीनी फंड से बने ज़्यादातर प्रोजेक्ट बेकार है। यही नहीं, इन प्रोजेक्ट पर कब्जा करने के लिए श्रीलंका के भ्रष्ट नेताओं और अधिकारियों को बड़े पैमाने पर कमीशन दिया गया। उन्होंने चेतावनी दी कि श्रीलंका के नेताओं पर लगातार प्रभाव बनाए रखने के लिए चीन को परिणाम भुगतने होंगे। यही नहीं, जनता भी ऐसी सरकार को हटाने से नहीं हिचकेगी। एक अनुमान के मुताबिक श्रीलंका को इस वर्ष एक दशमलव पाँच से दो अरब अमेरिकी डॉलर का कर्ज चीन को चुकाना है। अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसियों ने श्रीलंका द्वारा 150 करोड़ अमेरिकी डॉलर के अंतर्राष्ट्रीय सॉवरेन बांड भुगतानों को पूरा करने पर संदेह जताया है। इसमें से 50 करोड़ अमेरिकी डॉलर का पहला भुगतान अगले सप्ताह किया जाना है।
पाकिस्तान के बेहद लोकप्रिय बर्फीले पर्यटन स्थल मरी में भीषण बर्फबारी में 10 मासूम बच्चों समेत 23 पर्यटकों की ऑक्सीजन, खाने और पानी की कमी से मौत हो गई। इमरान खान प्रशासन इन लोगों की जान बचाने में नाकारा साबित हुआ। अब पाकिस्तान के बड़बोले सूचना मंत्री फवाद चौधरी का शर्मनाक बयान सामने आया है। फवाद चौधरी ने कहा कि जो लोग बर्फ का आनंद लेना चाहते हैं वे बर्फ का स्प्रे खरीद ले और घर में ही एक दूसरे के ऊपर छिड़क ले। फवाद चौधरी ने कहा कि अप्रत्याशित बर्फबारी और रिकॉर्ड संख्या में सैलानियों के पहुंचने से स्थानीय प्रशासन के लिए स्थिति को संभालना नामुमकिन हो गया था। फवाद चौधरी ने अपने इस बयान के लिए सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल हो रहे हैं। इस बीच मरी में भीषण बर्फबारी के कारण जान गंवाने वाले लोगों की संख्या रविवार को 23 पहुंच गई। एक बच्चे की गंभीर जुकाम और निमोनिया की वजह से मौत हो गई। उसे वक्त पर अस्पताल नहीं पहुंचाया जा सका। गौरतलब है कि पंजाब प्रांत के रावलपिंडी के मरी शहर में बड़ी संख्या में सैलानी पहुंचे थे और इस बीच भीषण बर्फबारी हो गई, जिससे गाड़ियां फंस गई। इस घटना में 10 बच्चों समेत 23 लोगों की मौत हो गई। सूत्रों ने बताया कि 4 वर्षीय बच्चे की मौत झीका गली में हुई। उसे गंभीर जुकाम और निमोनिया हो गया था। उन्होंने बताया कि उसे वक्त पर अस्पताल नहीं पहुंचाया जा सका, जिससे उसकी मौत हो गई। अमेरिका ने रूस को चेतावनी दी है कि अगर उसने यूक्रेन पर हमला किया तो उसे आर्थिक रूप से तबाह कर दिया जाएगा। बाइडन प्रशासन ने साफ कर दिया कि रूस के यूक्रेन में पीछे हटने तक कोई समझौता नहीं होगा। अमेरिका और सहयोगी देश न केवल रूस की सरकारी संस्थाओं पर कड़े आर्थिक प्रतिबंध लगाएंगे, बल्कि रूस के आर्थिक मोर्चे पर घेराबंदी कर उसे दुनिया के सबसे खराब आर्थिक हालात वाले देशों की श्रेणी में पहुंचा दिया जाएगा। माना जा रहा है कि अमेरिका ऊर्जा और उपभोक्ता वस्तुओं के साथ ही एडवांस इलेक्ट्रिक कंपोनेंट, सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी के रूसी निर्यात पर प्रतिबंध लगा सकता है। इससे रूस को इंटीग्रेटेड सर्किट व संबंधित उत्पाद नहीं मिलेंगे और रूस के aircraft avionics, machine tools, smartphone, game console, tablet, TV, artificial intelligence और क्वांटम कंप्यूटिंग जैसे तकनीकी उद्योग धाराशायी हो जाएंगे। बता दें कि अमेरिका ने रूस से यूक्रेन सीमा पर सैन्य उपस्थिति घटाने का आग्रह किया था, लेकिन रूस ने अभी तक इस पर फैसला नहीं किया है। अभी इस बात पर कोई संभावना भी नहीं दिख रही है कि रूस की मांग के मुताबिक अमेरिका पूर्व यूरोप में अपनी सैन्य उपस्थिति को कम करे। बाइडन प्रशासन ने कहा कि अगर रूस पीछे नहीं हटा तो अमेरिका यूरोप में अपनी रणनीतिक उपस्थिति में बढ़ोतरी करेगा। वहीं अगर रूस पीछे हटता है तो बाइडन प्रशासन उसके साथ चर्चा के लिए तैयार है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।